पूर सेग्मेन में हाजिर है सना कैसा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज इसको सब्सक्राइब कीजिए और नई नई वीडियो से लुट्फ अंदोज होगे आज मैं आपको सीख कबाब बनाना सिखा रही हूँ सब्सक्राइब निवाला जायो इसके लिए जो-जो चीज उमें चाहिए वह वह मैं आपको बता देती हूँ मैंने बीफ का अधा किलो किमा लिया है सक्षा और दोनों में बना सक्ते हैं और जो चीज चाहिए एक चाय का चमचा नमक एक चाय का चमचा कुटी हुइ मिर्चे ए आधा चाय का चमचा गरम मसाला, आधा चाय का चमचा जीरा पाउडर, एक चाय का चमचा पपीते का पेस्ट, कच्छे पपीते का, एक खाने का चमचा लहसना दरक का पेस्ट, दो खाने का चमचे हरा धनिया, पांच से छे हरी मिर्चे और एक दर्म्याने साइस की प्यास, इस अब हम इसे चॉपर में डालके कीमे के साथ सारी चीजों को दो से तीन मिनट के लिए चॉप कर लेंगे और उसके बाद हम इसको मेरिनेट होने के लिए कम से कम चार घंटे के लिए रख देंगे यह देखे मैंने कीमे में सारे मसाले डाल के हरा मसाला भी प्यास भी ह्कितने तकर च्परम कीम Может सब डाल के मैंने चॉपर में 3-4 मिनट तक लिए चलाया की पर को और यह सब देखे कितना फाइन चॉप हो चुका है आप देख सकते हैं इसको मैं आप 3-4 घंटे के लिए मैरिने करने के लिए रख देती हूं यह देखिए सीख कबाबों कीमा मेरिनेट हो चुका है अच्छी तरहां चलिए अब हम इसा बनाते हैं कि हम इसको फ्राइपैन में अतवे में बनाएंगे तो इसलिए मैंने जो असार इसकी लोहे के सीखे होती है वह नहीं ली मैंने यह शाशली के स्टेक्स ली है आप देखें कि इतना अच्छा मेरिनेट हुआ है और बिल्कुल भी हमें हैंड्स पे और या वाटर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है लेकिन बाज दफ़ाएं कीमा अच्छा नहीं होता आप उसको हलका हलका हाथों पे पानी लेके और लगा लें मैं आपको एक उस तहां भी दिखा देती हूं यह देखें यह रैडी हो चुका है इसी तरह मैं बना के रख लेती हूँ प्लेट म यह देखें थोड़ा सा फिंगर से पानी लिया और हाथ में लिया उसके बाद हम दूसरी स्टिक लेंगे और इस तहां करके और उसमें हाथों की मदद से अच्छी तरह इसको कीमे को दबाएंगे स्टिक्स पर और लंबा कर लेंगे यह देखें मैंने सारे सीख कबाब बनाके रख लिए हैं आधा किलो कीमे में तकरीबन 10 से 12 सीख कबाब बनेंगे लेकिन मैं अभी आपके सामने सिर्फ 6 बना रही हूँ बाकी मैं फ्रीजर में रख दूंगी जब बच्छों को खाना होगा तब यूस कर लेंगे चले आएं बनाते हैं यह देखे मैंने चूला जलाके इससे तवे को रख दिया और इसमें तीन से चार खाने की जमचे मैंने ऑईल डाला है अब मैं इसमें कबाब रखूंगी हम इसको स्लो फ्लेम पर सब तरफ से शेख लेंगे थोड़ा सा इसको टर्ण करेंगे ताकि ऑईल कबाबों है अच्छी तहां नीचे की साइट पर लग जाए चले आब इसको हम चार से पांच मिनट तक के लिए स्लो फ्लेम पर एक साइट से शेखेंगे उसके बाद फिर इ आप इस चिसका दिहान रखिएगा जैसे ही आप इसको पैन में डालेंगे एक से दो मिनट के बाद कीमा अपना पानी छोड़ेगा तो आप फिकर मत कीजिएगा इसको जल्दी टर्ण करने की कोशिश मत कीजिएगा नहीं तो कबाब तूटना शूरू हो जाएंगे यह अब इसको भी इसी तहां चार से पांच मिनट के लिए सिखने देंगे यह देखिए दो तरफ से तो हो गए हैं अब हम इसकी लेफ्ट और राइट साइड की जो है नहीं हुई जिन पर कलर नहीं आए उनको आपको इस तहां पकड़के कलर लाना पड़ेगा सबको इसी तरह चेंज करते जाएं फिर हीसाइट को कर लें तीन से-4 मिनट इसको करेंगे फिर इसको दुबारा ट्राइड करेंगे यह देखिए यह देखिए चारो तरफ से हो चुका है मैं इसको प्रेटर में निकाल रहे हो फिर आपको डिशाउट करके दिखाउंगे यह दिखे सिख कबाब तयार हो चुके हैं आप इसको सलाद और राइते के साथ खाए मैंने इसने सलाद के साथ राइता बनाया उआ आप इसको प्लैन राइता भी बना सकते हैं इसके साथ सर्फ कर सकते हैं इसको इस recipe को enjoy कीजिए, सीख कबाब तयार हो चुके हैं, उमीद है मेरी recipe आपको पसंद आई होगी, अगर मेरी recipe आपको पसंद आई है तो please इसको like, share और subscribe कीजिए, मिलते हैं एक next recipe के साथ हुआ है